Welcome to CA Guru ji classes dot com. Senior citizens को हमारी गवर्नमेंट बहुत सारे बेनिफिट्स देती है। आज उनमें से एक बेनिफिट आपके साथ डिस्कस कर रही हूँ। बिना किसी देरी के बढ़ते हैं, बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो रहेगी। senior citizens किसी भी देश के लिए बड़े इंपॉर्टेंट होते हैं क्योंकि उनको इतना तजुर्बा होता है जो बहुत ही ज़्यादा काम आता है, उनका एक्सपीरियंस हर पर्सन के काम आता है। senior citizens को हमारी गवर्नमेंट भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस देती है और इसीलिए उनके लिए तरह तरह के बेनिफिट्स निकालती रहती है। senior citizens कौन होते हैं? जिनकी एज 60 ईयर्स और मोर होती है, उन्हें senior citizens income tax की लैंग्वेज में माना जाता है। जनरली हर जगह पे 60 साल से ऊपर की एज ही senior citizens के लिए एलिजिबल होती है। अब senior citizens को गवर्नमेंट ने एक बहुत बड़ा बेनिफिट दे रखा है कि वो अपनी ITR ना भरें तो भी चल जाएगा, यानी उनके लिए ITR भरना बिल्कुल भी ज़रूरी नहीं है। बहुत बड़ा रिलीफ है ये ऐसे पर्सन्स के लिए जिनकी इनकम बहुत ही कम है, तो ITR भरने से उन्हें मिल जाता है छुटकारा, क्योंकि कहीं और भर जाएंगे ITR भरवाने के लिए तो पैसे देके ITR भरवानी पड़ेगी, बट गवर्नमेंट ने उनको बिल्कुल एग्जाम्प्ट कर रखा है ITR भरने से। पर उसकी कुछ कंडीशंस हैं तो वो समझ लेते हैं। हमने कहा senior citizens को ITR फाइल करने की कोई नीड नहीं है। इसकी कंडीशन समझते हैं। पहली कंडीशन है, वैसे तो हम बोलते हैं कि 60 ईयर से ज़्यादा के पर्सन सीनियर सिटीज़न होते हैं, बट इस केस में 75 ईयर्स या मोर होना चाहिए वो पर्सन, पहली कंडीशन है इस कैटेगरी में आने के लिए। दूसरी कंडीशन है उनकी जो इनकम है सिर्फ और सिर्फ इंटरेस्ट से प्लस pension से होनी चाहिए, क्योंकि ये दोनों ही इनकम एक पर्सन के बैंक अकाउंट में आती है। तो आपने तो यहाँ ITR भरनी नहीं है, इसका सारा काम किसे दे दिया गया है? सारा काम दे दिया गया है आपके बैंक को। आप ITR नहीं भरोगे बट आपके बिहाफ पे ITR बैंक फाइल करेगा। आपको तो बस बैंक में जाके एक डिक्लेरेशन सबमिट करनी है, एक डिक्लेरेशन देनी है फॉर्म ट्वेल्व बी बी ए में। तो चलिए अब हम उसे भी समझ लेते हैं। ये है वो फॉर्म, फॉर्म ट्वेल्व बी बी ए। आपको क्या करना है, आप बैंक में जाओ, बैंक में जाके उन पर्सन्स को बोलो कि मैंने सुना है कि एक सेक्शन है Income tax में, Section 194P, उसके अकॉर्डिंग हमें ITR फाइल करने की नीड नहीं है, वो फॉर्म मुझे चाहिए ताकि आप मेरे बिहाफ पे मेरी ITR फाइल कर सकें। इस फॉर्म को ले लें वहाँ से, यहाँ पे आपको अपना नेम एंड एड्रेस देना है, पैन या आधार दोनों में से एक ही देना, तो पैन एंटर कर देना, यहाँ पे राइट कर देना। प्रीवियस ईयर डालना है, किस ईयर की ITR फाइलिंग है, डेट ऑफ बर्थ आपको अपना बताना है, नेम ऑफ स्पेसिफाइड बैंक, तो जो बैंक है जहाँ पे आपका इंटरेस्ट प्लस pension आती है वही आपकी ITR के सारे काम करेगा। वो जनरली अपना यहाँ पे नाम खुद ही स्पेसिफाई करके रखते हैं फॉर्म पे, नहीं लिखा है तो आप लिख देना।
Name of employer from which pension is drawn, कहाँ से आपकी pension आ रही है, pension का पीपीओ नंबर आप डाल सकते हैं, जो या डॉटर ऑफ बताना है। Do hereby certified that information given is complete and correct and that I do not have any income other than the income of, यहाँ पे लिखा है pension एंड इंटरेस्ट। तो आप डिक्लेयर कर रहे हो कि मेरी इन दोनों सोर्स के अलावा कोई भी अदर इनकम नहीं है। आपका फिर प्लेस, डेट और सिग्नेचर एंड फुल नेम आ जाए। जानते हैं कैलकुलेशन कैसे करेगा बैंक। कैलकुलेशन करेगा आपकी टैक्सेबल इनकम। ऐसा नहीं है कि बस जो चीज़ें आपकी हैं उनके सामने वही देखी और ITR भर दी, नहीं, वो पूरी कैलकुलेशन करेंगे। आप जैसे ही सबमिट कर दोगे डिक्लेरेशन, बैंक कैलकुलेट करेगा आपकी gross total income, then incorporate करेगा pension and interest income along with the deductions. तो अगर कोई आपने savings कर रखी है, इन्वेस्टमेंट्स कर रखी है जो डिडक्शन के लिए अवेलेबल है, वो भी वो कंसीडर करेगा। रिबेट, रिबेट क्या होती है, हम, हमने सुना है पाँच लाख तक की इनकम एग्जाम्प्ट होती है ओल्ड रिजीम के अंदर, और नए रिजीम में सात लाख तक की इनकम एग्जाम्प्ट होती है। वो मिलती है एक रिबेट से, जो होती है रिबेट अंडर सेक्शन 87A। तो बैंक इसको भी कंसीडर करेगा। अगर आपको रिबेट मिलनी है, आपकी इनकम इन दोनों लिमिट्स के अंदर आ रही है, तो रिबेट भी मिलेगी आपको। जो भी सीनियर सिटीजन के tax rates हैं उनके अकॉर्डिंग कैलकुलेशन होगी। This computation aids in determining the net tax income. इससे आपकी नेट tax इनकम लगेगी against which TDS is deducted, और कोई टीडीएस डिडक्ट हुआ है तो वो सारी चीज़ें कंसीडर करने के बाद बैंक अगर आपका कोई tax बनता है तो वो आपकी pension इनकम जो उनके पास आती है वहाँ से डिडक्ट कर लेगा और आपकी ITR पूरे अच्छे तरीके से फाइल करेगा। तो आपके माइंड में कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं, जैसे कौन एग्जाम्प्ट है ITR Filing के लिए as per under section 194P, वो है ऐसे पर्सन जिनकी एज 75 इयर्स और मोर है। तो वैसे तो आपको पता है सीनियर सिटीजन की एज लिमिट 60 इयर्स होती है, यहाँ पे 75 इयर्स है। Which tax regime apply while deducting TDS under section 194P? तो हमारे पास tax के दो रिजीम है, ओल्ड एंड न्यू। आप पर कौन सा अप्लाई होगा तो वो बैंक वाले पर्सन खुद ही कैलकुलेट करेंगे आपकी net taxable income considering deduction and apply the beneficial tax regime. जो भी उनको पता, जो भी उनको लगेगा आपके लिए बेस्ट है, उसी के हिसाब से वो कैलकुलेशन करें। आपकी कोई भी यहाँ पे सिरदर्दी नहीं है, आपकी सारी, सारे काम एक तरह से एक प्रोफेशनल पर्सन करेंगे बैंक। Then कुछ पर्सन्स को पता नहीं होता कि डिडक्शंस कितनी अलाउड होती है। जनरली सेक्शन 80C और 80D ही अवेल करते हैं सीनियर सिटीजन। 80C की डिडक्शन की लिमिट है 1,50,000, और अगर सीनियर सिटीजन अपना मेडिक्लेम कराता है या प्लस अपने पेरेंट्स का, जो दोनों ही सीनियर सिटीजन है, तो पचास पचास हज़ार करके दोनों की मिला के 1 लाख तक की डिडक्शन वो 80D में अवेल कर सकता है। उनके पेरेंट्स नहीं है सीनियर सिटीजन तो पचास हज़ार तक के अगर उनका मेडिक्लेम है तो मेडिक्लेम का वो ले सकते हैं बेनिफिट, मेडिक्लेम नहीं है तो मेडिकल एक्सपेंसेस का बेनिफिट ले सकते हैं। नेक्स्ट है, एक फॉर्म अवेलेबल है 15H, एक होता है पंद्रह जी, एक होता है पंद्रह एच। फिफ्टीन जी तो अदर देन senior citizens के लिए होता है और फिफ्टीन एच senior citizens के लिए होता है। तो अगर किसी पर्सन का कोई बैंक टीडीएस काट रहा है या आपको लग रहा है कि वो काट सकते हैं, क्योंकि जो टीडीएस की लिमिट्स हैं, जैसे 194 ए सेक्शन में अगर आपके डिपॉजिट्स का इंटरेस्ट पचास हज़ार से ज़्यादा होता है तो बैंक आपका टीडीएस काट सकता है। अगर आपको लगता है आपकी इतनी इनकम ही नहीं है, क्यों टीडीएस कटवाना, पंद्रह एच फाइल कर दे बैंक में जाके, आपका कोई भी टीडीएस नहीं कटेगा। एटी सी और एटी डी के अलावा senior citizens को एक बेनिफिट और मिलता है। वैसे मैं एक बहुत ही सेपरेट वीडियो बनाने वाली हूँ एटी टी टी बी, इसमें इनके लिए इंटरेस्ट जो इनकी इनकम आती है ना पचास हज़ार तक की tax फ्री है, कोई भी tax इस पर नहीं लगता है। मान लीजिए राम है, राम सीनियर सिटीजन है और उसके केस में तो एज भी सिक्सटी ईयर्स की है, राम की एज है सिक्सटी टू ईयर्स, इसको बैंक से इंटरेस्ट इनकम आई है फोर्टी थाउजेंड, ये पूरी फोर्टी थाउजेंड की इनकम eighty T T B section में एग्जाम्प्ट है, कोई भी tax इस पर नहीं लगेगा। तो senior citizens की, चाहे और फिर वो सेविंग बैंक का इंटरेस्ट है या डिपॉजिट्स का इंटरेस्ट है, दोनों के लिए ये डिडक्शन अवेलेबल है। तो senior citizens को इसके अलावा भी गवर्नमेंट ने बहुत सारे बेनिफिट्स दे रखे हैं। जो वीडियो मेरे चैनल पर आती ही मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दूंगी ताकि आप उसे भी देखकर बेनिफिट्स ले सकें, क्योंकि senior citizens हर कंट्री के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। हमारे YouTube channel CA Guru ji पे ऐसी ही बहुत इंपॉर्टेंट वीडियोस आती हैं। यहाँ पे दिया है एक सब्सक्राइब का बटन, इस पर क्लिक कर लें, ये आपके लिए बिल्कुल फ्री है, इससे हमें बहुत मोटिवेशन मिलती है और आप हमारी सारी लेटेस्ट वीडियोस हमारे चैनल पेज पर जाकर देख सकते हैं। देन आप आ जाइए हमारी website C A Guru ji classes dot com पे। यहाँ tax अपडेट्स पे जाएंगे, फ्री में हमारे आर्टिकल्स पढ़ने के ऑप्शन है, बहुत इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स एक्टिव रहते हैं। कोर्सेज और कॉम्बो कोर्सेज हैं, तो आपकी एडवांस लर्निंग के लिए हमने कोर्सेज प्रोवाइड कर रखे हैं, जैसे trademark registration, income tax ITR, TDS, GST, automation of balance sheet, TDS TCS का अलग से भी है, accounting with Tally Prime, company registration, then हमारा है three B with two B reconciliation, two B reconciliation and nine nine C. कुछ कोर्स लिमिटेड वैलिडिटी के साथ है जिनके ये थंबनेल्स हैं और कुछ लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ है जिनके थंबनेल ये है। कोर्सेज में कुछ भी डिफरेंस नहीं है, सब सेम है, बस वैलिडिटी का फ़र्क है। आप जिस भी कोर्स में इंटरेस्टेड हैं, मान लीजिए इसमें इंटरेस्टेड है, इस पर क्लिक करें। क्लिक करते ही यहाँ पे आपके पास ऑप्शन आएगी ऐड टू कार्ट। इसको यूज़ करने से पहले यहाँ पे आप कोर्स की कवरेज देख लेना, क्या क्या कवर है, व्हाट विल यू लर्न. तो अगर ये कोर्स आपकी नीड को सेटिस्फाई कर रहा है तो फिर आप ऐड टू कार्ट करें। ऐड टू कार्ट करके आगे आपकी कुछ बेसिक डिटेल्स मांगेगा, आपका लॉगिन भी वहीं से क्रिएट हो जाएगा और आप पेमेंट करके यहाँ पे लॉगिन बना लेंगे अपना। इसी वेब पेज पे आके लॉगिन करने के बाद आपका डैशबोर्ड बन जाएगा, वहीं से आप कोर्स को देख पाएंगे और आप खुद अपने आप प्रोफेशनली इन फील्ड्स में काम करने के लिए शुरुआत कर सकते हैं। Thank you so much everyone, take care.